Rishabh Pant versus Sanju Samson. भाई संजू सैमसन ने 40 बॉलों में सेंचुरी मारी और बांग्लादेश के खिलाड़ियों का बना दिया तीतर।
जी। तीतर।
लेकिन T20 में कौन है बेटर विकेट कीपर?
ओहो भाई देखो विकेट कीपर तो बेटर Rishabh Pant ही है।
अच्छा मुझे लगा आप कहोगे ईशान किशन है।
<laughs> ईशान किशन बेस्ट है। ईशान किशन का तो बस किस्मत का वांदे हो रखे हैं, इस वजह से नहीं खेल पा रहे हैं।
नहीं, ईशान किशन पर भी आएँगे क्योंकि वो भी एक बड़ा ऑनरेबल मेंशन है और अभी ईशान किशन के सितारे अलाइंड नहीं हैं, लेकिन अभी जिन दो विकेट कीपर के बीच में यह फाइट है कि T20 का नंबर वन विकेट कीपर कौन बनेगा, वो अभी संजू सैमसन और Rishabh Pant के बीच में है।
हाँ। बिल्कुल जी। हाँ।
Rishabh Pant इसलिए क्योंकि वो टीम मैनेजमेंट की पहली पसंद रहे हैं हमेशा से और टैलेंटेड हैं, मस्ती करते हैं।
हाँ। और वो मस्ती करते हैं पीछे विकेट के, देखो।
T twenty is all about मस्ती।
हाँ और अभी हाँ और अभी कपिल शर्मा के शो पे उन्होंने भी बताया, रोहित शर्मा ने ये बताया कि आ, कह रहे कि बहुत लोगों को ये बात नहीं पता कि आ, जब वो विकेट गिरी थी क्लासेन की और 30 बॉलों पे 30 ही रन चाहिए थे, उसके उस दौरान जब सब लोग टेंशन में थे तब Rishabh Pant ने अपना दिमाग दौड़ाया और वो लेट गए।
हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ, ऐसी हरकतें Rishabh Pant ही कर सकते हैं, ये संजू सैमसन नहीं कर पाएँगे।
कह रहे भाई ये संजू सैमसन नहीं करेंगे। हाँ ये ऑनेस्ट आदमी कह रहे भाई मैं क्या करूं, मैच चल रहा है इसको चलना।
हाँ,
ऋषभ चल भाई फिजियो को बुला, मैच रोक, इनका रिदम ब्रेक करें।
लेकिन अगर हम सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट के हिसाब से बात कर लें कि भाई दोनों का रिकॉर्ड किस तरीके से कहता है, और T20 में जब से T20 वर्ल्ड कप हुआ, अच्छा T20 वर्ल्ड कप में दोनों ही खिलाड़ी टीम में थे, तो ऐसा नहीं है कि एक को मौका दिया गया या नहीं, दोनों खिलाड़ी 15 मेंबर की टीम में थे।
हम्म। जी। हाँ।
पूरे वर्ल्ड कप में संजू सैमसन नहीं खेले क्योंकि Rishabh Pant प्रेफर्ड थे।
बिल्कुल।
और अब उसके बाद दो सीरीज हो गई हैं तीन तीन मैचेस की, जिसमें संजू सैमसन को खिलाया गया है, Rishabh Pant को रेस्ट दिया गया है, और, और अब नहीं क्योंकि रेस्ट दिया गया है ना उनको, लेकिन संजू सैमसन ने आखिरी मैच में सेंचुरी मारकर यह कहा है कि ये जो डिबेट है ये अभी चलती रहेगी, ये खत्म नहीं हुई है।
हाँ हाँ। है ही नहीं Rishabh Pant. हाँ <laughs> क्योंकि जिस हिसाब से उनके जो स्कोर थे पिछले जो पाँच छह मैचेस थे उसमें आ, उन्होंने जब आ, ये श्रीलंका के साथ जो मैच हो रहे थे उसके उसमें दो मैचों में बैक टू बैक जीरो मारे, फिर बांग्लादेश के खिलाफ भी उनतीस और दस मारे, तो चार पांच मैच हो गए थे उनको कि जिन्होंने उसमें उन्हें रन नहीं मारे थे, फिर मार दिए एक सौ ग्यारह।
हम्म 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 और ये जो सेंचुरी थी, जबरदस्त सेंचुरी, और ये सब जबरदस्त सेंचुरी जो थी वो जो पांच लगातार छक्के हों, चाहे वो शुरुआत से ही जिस तरीके से उन्होंने विकेट पर हटकर जो चौके जो कवर ड्राइव जो लगाई शुरुआत में, और उसके बाद संजू सैमसन का पूरा दिन था और संजू सैमसन ने ये पूरा सुनिश्चित किया कि रात भी उनकी ही हो।
हम्म। रख रख के। <laughs> दिन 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 रात में बिल्कुल खराब हो गया, मैटर बिल्कुल खट्टा हो गया।
कई बार होता है कि आपका सिर्फ दिन रहता है, रात नहीं होती। ले, <laughs> लेकिन संजू सैमसन ने कहा कि ये दिन भी मेरा है, ये रात भी मेरी है, और अब जब T20 की बात होगी तो ये बात भी मेरी है।
आ हा हा
तो जो बात चल रही है वो ये कि अब अगर संजू सैमसन और Rishabh Pant दोनों का जो T20 करियर है इस टाइम पर अगर कंपेयर किया जाए तो अगर संजू सैमसन ने बहुत ज्यादा ओवरऑल कुछ नहीं किया है तो फैक्ट ये है कि Rishabh Pant ने भी बहुत ज्यादा कुछ नहीं किया है।
हाँ। हम्म। वो टेस्ट मैच में ही T20 बना रखा है Rishabh Pant ने, उसके अलावा कुछ नहीं किया है टी ट्वेंटीज में तो खासकर उन्होंने कुछ ऐसा बढ़िया किया नहीं है।
हाँ, तो चलो Rishabh Pant के रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं। 76 T20 इंटरनेशनल वो खेल चुके हैं, 2017 से खेल रहे हैं, जबकि संजू सैमसन 2015 से खेल रहे हैं।
जी। हम्म सीनियर है संजू।
2000 सीनियर है संजू, लेकिन Rishabh Pant इस बीच छिहत्तर मैच खेल चुके हैं।
हम्म।
76 मैचेस में 1209 रन है उनके टोटल, 23 का एवरेज है। अब मैं ये कह रहा हूं 50 का एवरेज तो चलो T20 में बहुत ज्यादा है, और जिस तरीके के वो खिलाड़ी हैं 50 का एवरेज तो नहीं माना जा सकता, लेकिन कम से कम 35-40 का एवरेज तो एक्सपेक्ट किया जाता है।
कम है। हम्म। होता ही नहीं। बिल्कुल, और वो हिटर है, मतलब एक तरीके से जब वो आते हैं सेकंड डाउन या थर्ड डाउन पे आते हैं तो वहां पे आपको चाहिए होता है कि आप रन मारो, खींच खींच के तेज तेज मारो, तो तीस पैंतीस होने चाहिए।
हम्म। हम्म। लेकिन मजे की बात यह है कि T20 में उनका स्ट्राइक रेट भी 127 का ही है, जो कि बहुत ज्यादा नहीं है। मतलब इतना स्ट्राइक रेट आप Rishabh Pant जैसे बैट्समैन से एक्सपेक्ट नहीं करते टी ट्वेंटी में।
बिल्कुल, टेस्ट में करते हैं हम इतना।
हाँ हाँ, और लगभग वो वैसे तो 76 का है, लेकिन लगभग इतना पहुंचा दे रहे हैं वो।
हाँ, हाँ।
लेकिन अगर हम बात करें संजू सैमसन की, तो जहां Rishabh Pant ने छिहत्तर मैच खेले हैं, संजू सैमसन ने 33 मैचेस खेले हैं, यानी कि उनसे कम, आधे से भी कम मैचेस में उनको मौका दिया गया है।
बाजी। हम्म।
रन है उनके 594, यानी कि आधे से भी कम रन ही है उनके उस हिसाब से।
आधे उतना ही है।
एवरेज जो है वो इनका है 22.8 का, तो यहां पर जो एवरेज है वो इनका भी काफी खराब है संजू सैमसन का, लेकिन स्ट्राइक रेट है 144.5 का।
हम्म। Rishabh Pant से भी खराब ही है।
अब स्ट्राइक रेट के मामले में तेज हैं, रन्स क्योंकि उतने मौके नहीं मिले, जब मौके मिले तो फेल जरूर हुए हैं बीच-बीच में, लेकिन कंसिस्टेंटली मौका अब जाकर मिला है।
हम्म। हाँ। बिल्कुल, और कंसिस्टेंटली मौका संजू सैमसन को वैसे भी नहीं मिलता, क्योंकि वो हर बार यही संजू सैमसन के दिमाग में हर बार कोई भी सीरीज आती है, कोई बायलेटरल हो, कोई भी टूर्नामेंट हो, वो यही सोचते हैं यार पता ही नहीं मुझे खिलाया जाएगा।
पता नहीं मैं होऊंगा या नहीं होऊंगा।
हाँ, जब आप श्योर हो, जैसे Rishabh Pant शायद अपने दिमाग में श्योर है कि अगर मैं पंद्रह मेंबर के स्क्वाड में हूं तो मैं तो खेलूंगा ही खेलूंगा, तो एक माइंडसेट तो अलग हो जाता है वहां पे।
हम्म, बिल्कुल नहीं। और संजू सैमसन वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने लास्ट जो मैच अपना ओडीआई खेला था उसमें सेंचुरी मारी थी, अभी तक उनको मौका नहीं मिला वनडे खेलने का।
सेंचुरी मारे, दिया ही नहीं।
अब T20 में सेंचुरी मारी है, मुझे आश्चर्य नहीं होगा अगर अगली बार उनको मैच से ड्रॉप कर दिया जाए, क्योंकि ये संजू सैमसन की किस्मत रही है।
अब बिल्कुल जी।
लेकिन इन दोनों खिलाड़ियों में ऐसा लगता है कि संजू सैमसन ने यहां पर अपना नाम इस लिस्ट में डाला है।
हम्म।
देखना होगा कि अब जब साउथ अफ्रीका के खिलाफ जब चार T20 खेलने के लिए साउथ अफ्रीका जाएगी टीम इंडिया, वहां पर टीम में क्या Rishabh Pant को चूज किया जाता है, क्या उनको उस टाइम पर भी रेस्ट दिया जा सकता है?
हाँ।
रेस्ट दिया जा सकता है क्योंकि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी उसके जस्ट बाद है, वहां पर पांच टेस्ट मैच खेलने हैं Rishabh Pant को।
बहुत पांच टेस्ट मैच है, बिल्कुल।
वहां पर संजू सैमसन का कैसा प्रदर्शन रहता है, ये एक बड़ी चीज होगी।
हम्म।
लेकिन इस बीच में जो एक और बात निकल कर आ रही है वो ये है कि क्या संजू सैमसन इस प्लेइंग 11 में क्या सही जगह बैठे हुए हैं Rishabh Pant की जगह, क्योंकि ऋषभ पंत की जगह अगर नंबर तीन या नंबर चार पर बनती है, ऋषभ पंत से बहुत ज्यादा ओपनिंग नहीं कराई है, आईपीएल में भी उन्होंने ओपनिंग नहीं करी है।
हाँ। हम्म। हम्म। नहीं। नहीं करी है, बिल्कुल नहीं करी।
सो Rishabh Pant अगर इस टीम में आएंगे तो वो आएंगे चौथे नंबर पे, पांचवें नंबर पे, जो कि ऑलरेडी अगर आप अभी टीम देखो तो वो क्राउडेड है।
हम्म। पांचवें नंबर पे। हाँ बिल्कुल क्राउडेड है। नीतीश कुमार रेड्डी है वहाँ, हार्दिक पांड्या है वहाँ, रियान पराग है,
हार्दिक पांड्या को, रियान पराग को मौके नहीं मिल रहे, रिंकू सिंह को मौके नहीं मिल रहे, तो आपके पास वो जो स्लॉट है वहां पर बहुत ज्यादा क्राउड है।
रिंकू को मौके नहीं मिल रहे। बिल्कुल
आपके पास ओपनिंग में फिर भी एक जगह है, क्योंकि ओपनिंग में यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल,
स्कोप है। ऋतुराज गायकवाड़,
ऋतुराज गायकवाड़, अभिषेक शर्मा, संजू सैमसन, ये बड़े सारे नाम हैं जो कि घूम रहे हैं और अभी तक शायद यशस्वी जायसवाल के अलावा किसी ने वो जगह पक्की नहीं करी है।
अभिषेक, हम्म हाँ खूंटा नहीं गाड़ा है उस पर किसी भी तरीके से।
ऑल दो ऑल दो डेजिग्नेटेड जो वाइस कैप्टन है टीम के वो शुभमन गिल हैं, लेकिन अगर शुभमन गिल की जिस तरीके से परफॉर्मेंस चल रही है, मुझे नहीं लगता कि वो वाइस कैप्टन से वो साफ हो जाएं, क्योंकि जैसे अभी हुआ टेस्ट मैचेस के लिए बुमराह हो गए ना वाइस कैप्टन, तो ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है कि वाइस कैप्टन आपको बना दिया परमानेंट और वो उस चीज को वापस नहीं लिया जा सकता।
हाँ वो बिल्कुल हटा दिया। परमानेंट हूं सर।
हाँ नहीं, कोई परमानेंट नहीं है।
कोई परमानेंट नहीं है।
वहां बाबर आजम अपनी टीम में परमानेंट नहीं है, वो नंबर वन खिलाड़ी उसे बता रहे हैं कि
हाँ बाहर शाहीन और बाबर निकलो यहां से, जाओ यहां से। हाँ छी।
साथ में नसीम कह रहा है मैं, मैं, मेरे नसीब में क्या कमी रह गई थी सर, मुझे क्यों निकाल दिया।
मुझे मुझे क्यों निकाल ले भाई, मैं तो ठीक कर रहा हूँ। और संजू सैमसन का भी आप देखो पिछले पंद्रह मैचेस में इन्होंने एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर और छह नंबर हर जगह इनसे बैटिंग करवा दी है।
हाँ। हाँ हाँ
इस बंदे पे कॉन्फिडेंस ही नहीं है कि भाई इसको तो यहाँ पे बैटिंग करानी ही करानी है।
कतई तेजाब की माधुरी दीक्षित, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ।
हाँ हर जगह इनके बस चले लास्ट में भी आ जाए बुमराह के बाद भी।
तो संजू सैमसन को जो लगातार जो मौके नहीं मिले हैं वो थोड़ी सी एक प्रॉब्लम हमने जरूर देखी है, लेकिन यहां पर जिस तरीके की ये सेंचुरी लगाई ऐसा लगता है, और गौतम गंभीर जब कोच नहीं बने थे तो वो संजू सैमसन के काफी दीवाने थे।
हम्म, हाँ। हाँ।
ये उन्होंने डॉक्यूमेंटेड बात है कि उन्होंने कई साल पहले उन्होंने कहा कि संजू सैमसन को मैं बहुत पसंद करता हूं, तो ऐसा भी हो सकता है कि अब गंभीर राज में हो सकता है ज्यादा गंभीरता से लिया जाए संजू सैमसन को।
बिल्कुल। हम्म हम्म गंभीर भी गंभीर, संजू सैमसन भी गंभीर। उन्होंने कहा मस्ती वाले प्लेयर नहीं चाहिए मेरे को।
और अब ये <laughs> और अब ये और अब ये दे, देखो मस्ती के लिए अगर आप जिस तरीके की क्रिकेट खेल रही है टीम इंडिया, भाई तीन मैचेस में रगड़ कर धोया है, उससे ज्यादा मस्ती क्या है?
हाँ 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 ओह हाँ तीन दुख रह गया इंडिया वालों को दुख है कि भाई तीन सौ नहीं हो पाई, ये दो सौ अट्ठानवे नहीं चल पाए।
तीन सौ रन मार रहे हैं बीस ओवर में, उससे ज्यादा क्या मस्ती है भाई। <laughs> हाँ देख रहे हैं, लास्ट में देख रहे हैं स्लो कौन खेला है इसमें।
<laughs> हाँ ये अभिषेक शर्मा की वजह से रहे <laughs> जो, और ये तो इसी मै, इसी मैदान था।
है अभिषेक शर्मा की गलती है। अभिषेक बोला सर पांच बॉले खेला हूं मैं टोटल, आप इसमें भी मेरी ही गलती, मैं ऑलरेडी डिप्रेशन में हूं कि इस पिच पर मैंने रन क्यों नहीं मारे और आप इसमें स्लो खेलने के लिए भी मेरी गलती निकाल रहे हो।
हाँ तो उसमें भी चौदह रन मार दिए। हाँ बता, मेरी गलती है जो तीन सौ नहीं बने, मैं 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 लाया यहाँ पे। रिंकू सिंह ने भी बॉल वेस्ट कर दी शुरुआत में तीन, सब चाह रहे कि हाँ आखिरी बॉल, आखिरी बॉल में छक्का लगा, वो तीन बॉल में तीन ही रन थे उनके, तीन बॉल में दो इनफैक्ट।
पर पहली बॉल पे छक्का लगाया, आखिरी बॉल आखिरी बॉल पे छक्का लगाया। हाँ हाँ दो रन।
<laughs> तो अगर वो चौथी बॉल में मिस कर देते, सब लोग रिंकू पे डाल देते, रिंकू नहीं होता, तेरे वजह से तीन सौ नहीं हो पाए।
कि तेरी तेरी वजह से रह गया। पर मुझे लगता है कि नीतीश रेड्डी की वजह से रह गया।
नीतीश रेड्डी, नीतीश रेड्डी ने दिक्कत करी। और पांड्या की भी अगर फिफ्टी हो जाती वहां पे, क्या जरूरत है? वो छक्का जब मारा था तो छक्का पहुंचाओ ना। पांड्या क्या कर रहे हैं ये, अठारह पे फोर्टी सेवन कोई रन है?
यार पांड्या सब कुछ कर रहे हैं, वैसे पांड्या जो कर रहे हैं वो इस टाइम पर कोई नहीं कर सकता। बहरहाल आपको क्या लगता है कि T20 cricket में इंडिया का बेस्ट विकेट कीपर कौन है?
हम्म
किसको टीम इंडिया को नंबर वन विकेट कीपर बनाना चाहिए? क्या वो संजू सैमसन है या फिर वो ऋषभ पंत है, या फिर आपको लगता है कि ईशान किशन की भी वापसी हो जानी चाहिए, क्योंकि ईशान किशन भी उसी नंबर पर खेलते हैं, ओपनर है,
बिल्कुल ओपनर है वो, डेजिग्नेटेड ओपनर है। एक बंदा जो आपके पास डेजिग्नेटेड ओपनर है बनाया जा रहा है।
बाकी दोनों को तो ओपनर बनाया जा रहा है, वो तो पैदा ही ओपनिंग करने के लिए हुआ था।
हाँ, और लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन भी दे देते हैं।
हाँ
तो भाई मतलब कैसे चल रहा है ईशान किशन का?
नहीं, डिपेंड करता है ना कि दूसरी तरफ कौन है। दूसरी तरफ अगर यशस्वी जायसवाल हैं तो दोनों लेफ्ट लेफ्ट कॉम्बिनेशन पर पर मैथ्यू हेडन और जस्टिन लैंगर ने भी इतनी पिटाई करी है, तो भैया ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ यशस्वी लेफ्ट लेफ्ट ये भी बढ़िया। लोही, हाँ तो जरूरत है।
गिलक्रिस्ट और मैथ्यू हेडन की जोड़ी जो थी उसमें कोई राइट हैंडर थोड़ी था, तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म। हाँ दोनों लेफ्ट बिल्कुल।
ये ऐसा आपको क्रिकेट के जानकार बताएंगे, लेकिन फर्क पड़ता है क्योंकि लेफ्ट राइट की जो जोड़ी है वो भी क्रिकेट के जानकार कहते हैं कि अच्छी रहती है।
हाँ अच्छी रहती है क्योंकि बॉलर को मुश्किल रहती है ना। अब मैं यहाँ से डालूं, यहाँ डालूं, इधर टप्पा डालूं, इधर टप्पा डालूं, मुश्किल तो है बॉलर के लिए।
हाँ मुश्किल तो है बिल्कुल।
बॉलर के लेवल से तो मुश्किल है।
जो आदमी छह वाइड डालता हो खुद, <laughs> ठीक है, जब दोनों राइट हैंडर हो, <laughs> अगर उसको इतनी मुश्किल होती है तो देखो लेफ्ट और राइट में मुश्किल तो है।
बताओ।
पर आपको यह बताना है, आप किसी मुश्किलों में मत पड़िए, आप ये जरूर जल्दी से बता दीजिए कि टीम इंडिया का नंबर वन विकेट कीपर किसे होना चाहिए, संजू सैमसन, ऋषभ पंत या कोई और।
हम्म बिल्कुल जी।
बहरहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है Chayan Rastogi और आप देख रहे हैं स्विच।
मेरा नाम है Prashant Kapoor.